नमस्कार साथियों, कल्याणी आईएएस अकेडमी के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत है। हम पेपर थर्ड की यूनिट फर्स्ट को बहुत ही अच्छे से पढ़ चुके हैं एवं समझ चुके हैं। आज से हम पेपर थर्ड की यूनिट सेकेंड को पढ़ना प्रारंभ करेंगे, राइट। यूनिट सेकेंड का सिलेबस क्या है, यूनिट सेकंड को तैयार करते समय कौन सी बातों का ध्यान रखना है, अर्थात यूनिट सेकंड को तैयार करते समय हमारी रणनीति या स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, इसके लिए मैंने पहले ही एक सेपरेट वीडियो पहले ही बना दिया है। तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देखें जो कि यूनिट फर्स्ट का पहला लेक्चर है, उसके बाद में आप इसको कंटिन्यू करें तो आप यूनिट सेकंड का सिलेबस बहुत अच्छे तरीके से समझ जाएंगे और इसको आप आसानी से समझ लेंगे, राइट। इस लेक्चर में हम तत्व एवं यौगिक को पढ़ेंगे एवं समझेंगे। तो शुरू करते हैं द्रव्य या पदार्थ से। देखिए, हमारे चारों ओर या हमारे आसपास जो कुछ भी है, चाहे वह ठोस हो, द्रव हो या गैस हो, वह सब कुछ पदार्थ या द्रव्य या मैटर है। अर्थात वह सब कुछ जिसका द्रव्यमान होता है, जो स्थान घेरता है और जिसका अनुभव हमारी ज्ञान इंद्रियों के द्वारा किया जा सकता है, उसे ही क्या कहा जाता है, द्रव्य, पदार्थ या मैटर कहा जाता है। मान लीजिए यदि यह प्रश्न जो है मुख्य परीक्षा में आ जाता है और यदि हमें इसका उत्तर लिखते समय पाँच नंबर में उत्तर लिखना है या इसका तीन नंबर में जो है वो उत्तर लिखना है, तो हम इसकी परिभाषा को और भी अच्छी तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, राइट। तो ब्रह्मांड में वह सब कुछ, हमारे चारों ओर नहीं, पूरे ब्रह्मांड में, तो ब्रह्मांड में वह सब कुछ जिसका द्रव्यमान है, जो स्थान घेरता है तथा जिसका आयतन होता है, साथ ही वह सब कुछ जिस पर दबाव डाला जा सकता है और जो अन्य पदार्थ पर दबाव डालता है, साथ ही साथ उस पर ऊष्मा ऊर्जा के द्वारा उसकी अवस्था में भी परिवर्तन किया जा सकता है और उसका अनुभव जो है ज्ञान इंद्रियों के द्वारा किया जा सकता है, उसको ही क्या कहा जाता है, पदार्थ कहा जाता है या द्रव्य कहा जाता है। अर्थात हमारा जो ब्रह्मांड है, हमारे ब्रह्मांड में पदार्थ है और ऊर्जा है, तो हमारे ब्रह्मांड में ऊर्जा के अतिरिक्त वह सब कुछ जो भी है वह क्या कहलाता है, द्रव्य या पदार्थ कहलाता है, राइट। तो संपूर्ण जगत में ऊर्जा के अतिरिक्त जो कुछ भी है वही क्या है, द्रव्य है या वही क्या है, पदार्थ है। तो हम सीधा कह सकते हैं कि ब्रह्मांड में वह सब कुछ जिसका द्रव्यमान होता है, जो स्थान घेरता है, जिसका आयतन होता है, जो दबाव डालता है, राइट, या ऊष्मा ऊर्जा के द्वारा जिसकी अवस्था में परिवर्तन किया जाता है, साथ ही साथ जिसका अनुभव हम हमारी ज्ञान इंद्रियों से कर सकते हैं, उसे ही द्रव्य, पदार्थ या मैटर कहा जाता है। उदाहरण के तौर पर लोहा हो जाएगा, लकड़ी हो जाएगा, जल हो जाएगा, पत्थर हो जाएगा, वायु हो जाएगा, ये सभी क्या हैं? द्रव्य हैं या पदार्थ हैं, राइट। अब हम यहाँ पर द्रव्य का भौतिक स्वरूप समझते हैं, राइट, कि अगर हम यहाँ पर जो मैटर है उसका फिजिकल नेचर समझें, राइट, तो द्रव्य के भौतिक स्वरूप को हम इन दो बिंदुओं से समझ सकते हैं। दरअसल द्रव्य का भौतिक स्वरूप जो है द्रव्यमान एवं आयतन के द्वारा प्रदर्शित होता है। अर्थात हमारे ब्रह्मांड में जो भी द्रव्य है उसका द्रव्यमान होता है, साथ ही साथ उसका आयतन भी होता है, राइट। तो द्रव्य के भौतिक स्वरूप में सबसे पहली महत्वपूर्ण बात क्या है कि द्रव्य का, द्रव्य या पदार्थ का द्रव्यमान होता है और साथ ही साथ इसका आयतन भी होता है। हमारे ब्रह्मांड में जो भी पदार्थ है वो कई असंख्य सूक्ष्म कणों से मिलकर बना हुआ होता है, राइट। तो हमारे आसपास में जो कुछ भी मैटर है या जो कुछ भी पदार्थ है वो असंख्य अति सूक्ष्म कणों से मिलकर बना है, उसका द्रव्यमान है एवं उसका आयतन है। यही किसी पदार्थ का क्या है, भौतिक स्वरूप होता है, राइट। साथ ही जो भी पदार्थ है या जो भी द्रव्य है उसके कणों के कुछ क्या होती हैं, विशेषताएं होती हैं या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। ये भी हो सकता है मुख्य परीक्षा में पूछा जाए। दरअसल जो क्लास टेंथ की एनसीईआरटी है, टेंथ की या नाइन्थ की, उसमें इसको बहुत अच्छे तरीके से दिया है, तो हो सकता है यहाँ से मुख्य परीक्षा में तीन नंबर में प्रश्न पूछ लिया जाए कि द्रव्य के कणों के अभिलाक्षणिक गुणों को बताइए या फिर द्रव्य के कणों के जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनको लिखिए। तो द्रव्य के जो कण हैं या पार्टिकल्स हैं उनके अभिलाक्षणिक गुणों को हम यहाँ पर इन तीन बिंदुओं से समझ सकते हैं। पहला क्या हो जाएगा कि द्रव्य या पदार्थ के कणों के बीच में रिक्त स्थान होता है और इसी आधार पर जो भी पदार्थ है वह है विभिन्न विभिन्न अवस्थाओं में पाया जाता है। अगर जिस पदार्थ में ये रिक्त स्थान कम होगा वह ठोस अवस्था में होगी या उस वह क्या होगी, दृढ़ होगी। तो पहली द्रव्य के कणों के जो द्रव्य के कणों के अभिलाक्षणिक गुण में पहला क्या है कि पदार्थ के कणों के बीच में रिक्त स्थान होता है, राइट। और इसी रिक्त स्थान की वजह से ही पदार्थ की विभिन्न अवस्थाएं होती हैं। उदाहरण के तौर पर यह रिक्त स्थान सबसे कम ठोस में होता है, फिर उससे अधिक जो रिक्त स्थान है वो द्रव्य में होता है और गैसों में रिक्त स्थान सबसे ज़्यादा होता है। इसीलिए ना तो उनका आकार निश्चित होता है और ना ही उनका आयतन। दूसरा क्या है कि जो पदार्थ के कण हैं ये निरंतर क्या होते हैं, गतिशील होते हैं, राइट। और तीसरा, ये जो द्रव्य या पदार्थ के कण हैं ये एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। तो पदार्थ के कणों के बीच में रिक्त स्थान होता है, पदार्थ के कण निरंतर गतिशील होते हैं और एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। ये किसी भी पदार्थ के कणों के अभिलाक्षणिक गुण हैं, राइट। अब हम यहाँ पर जो द्रव्य या पदार्थ है उसका वर्गीकरण को समझेंगे। तो जो भी मैटर है या पदार्थ है, अब एक चीज यहाँ पर समझ लीजिए कि देखिए जो द्रव्य है, दरअसल द्रव्य को ही अंग्रेजी में क्या कहा जाता है, मैटर कहा जाता है। और द्रव्य जो मैटर है, मैटर में दरअसल ये है कि यहाँ पर द्रव्य या मैट जो द्रव्य है उसका अंग्रेजी में अनुवाद मैटर है। और हमारी जो भारतीय पुस्तकें हैं उनमें इस मैटर का जो हिंदी रूपांतरण है वो क्या किया गया है, पदार्थ किया गया है। इसलिए कंफ्यूज नहीं होना है, चाहे द्रव्य कह दीजिए या उसको पदार्थ कह दीजिए, बात एक ही है। क्लियर। और मुख्य परीक्षा में ये आपको इस तरीके से यहाँ पर जो है ये लगाने की आवश्यकता भी नहीं है। अगर आपसे मुख्य परीक्षा में पूछा जाए कि पदार्थ क्या है तब भी आप यही पदार्थ जो है यही डेफिनेशन लिखेंगे, राइट। और अगर आपसे पूछा जाए कि द्रव्य क्या है तब भी आप जो है द्रव्य के बारे में लिखेंगे। आपको बार-बार जो है द्रव्य और पदार्थ के साथ में इस तरीके से जो स्लाइस लगाने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि द्रव्य और पदार्थ का एक ही अर्थ होता है। क्लियर। तो अगर हम देखें तो यहाँ पर द्रव्य या पदार्थ का क्या समझते हैं हम, यहाँ पर वर्गीकरण समझते हैं। तो द्रव्य एवं पदार्थ को भौतिक एवं रासायनिक आधार पर, राइट, तो पदार्थ या द्रव्य को दो रूप, भौतिक एवं रासायनिक आधार पर दो भागों में वर्गीकृत किया गया है। एक तो क्या हो जाएगा भौतिक वर्गीकरण और दूसरा क्या हो जाएगा रासायनिक वर्गीकरण हो जाएगा, राइट। तो सबसे पहले हम जो है द्रव्य या पदार्थ का पहले हम भौतिक वर्गीकरण पढ़ेंगे और फिर द्रव्य या पदार्थ का हम रासायनिक वर्गीकरण पढ़ेंगे, राइट। तो समझते हैं पदार्थ का भौतिक वर्गीकरण या पदार्थ की अवस्थाएं, राइट। ये भी पांच नंबर में पूछा जा सकता है कि पदार्थ के भौतिक वर्गीकरण को समझाइए, या फिर पूछा जा सकता है कि पदार्थ की अवस्थाएं कौन-कौन सी होती हैं, उदाहरण देकर समझाइए, या कई प्रकार के जो है वो प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं यहाँ पर पदार्थ का भौतिक वर्गीकरण। देखिए, द्रव्य या पदार्थ का जो भौतिक वर्गीकरण है वो ताप एवं दाब पर भौतिक अवस्था से क्या है, संबंधित है। तो पदार्थ का जो भौतिक वर्गीकरण है वो सामान्य ताप एवं दाब पर जो भौतिक अवस्था है उससे संबंधित होता है, राइट। साथ ही पदार्थ के जो कण हैं, राइट, पदार्थ के कणों की विभिन्न विशेषताओं के कारण ही हम पदार्थ की भौतिक अवस्था के आधार पर यहाँ पर पदार्थ का वर्गीकरण पढ़ेंगे। और भौतिक आधार पर सामान्य ताप एवं दाब पर पदार्थ की तीन अवस्थाएं स्वीकार की गई हैं, राइट। पहली अवस्था हो जाएगी ठोस, द्रव और गैस, राइट। तो कणों की विभिन्न विशेषताओं के आधार पर पदार्थ की तीन अवस्थाएं हैं, राइट। और उनमें से भी वर्तमान समय में यह जो मॉडर्न है, राइट, मॉडर्न परिप्रेक्ष्य में यहाँ पर अन्य दो अवस्थाओं को भी स्वीकार किया गया है, राइट। तो अगर हम देखें पारंपरिक रूप से पदार्थ की तीन अवस्थाएं थी, ठोस, द्रव और गैस, परंतु वर्तमान परिप्रेक्ष्य में जो है पदार्थ की दो अवस्थाओं को भी स्वीकार किया गया है, जो कि हो जाएगी बोस आइंस्टीन कंडेंसेट हो जाएगा, राइट, और उसके बाद में क्या हो जाएगी, प्लाज्मा अवस्था हो जाएगी। तो हम यहाँ पर हर एक अवस्था के बारे में बहुत ही अच्छे से और बहुत ही डिटेल में समझेंगे। हो सकता है कि यहाँ से हर एक अवस्था से पाँच नंबर का प्रश्न पूछ लिया जाए कि ठोस अवस्था क्या होती है, उदाहरण सहित समझाइए, या ठोस अवस्था के सामान्य गुण क्या होते हैं, उदाहरण सहित समझाइए। तो सबसे पहले हम समझते हैं ठोस अवस्था को। देखिए, पदार्थ या द्रव्य की वह अवस्था जिसमें पदार्थ का आकार तथा आयतन दोनों ही क्या होते हैं, निश्चित होते हैं, साथ ही साथ स्पष्ट सीमाएं होती हैं, अर्थात नगण्य संपीड़नता होती है, उस अवस्था को ही क्या कहा जाता है, ठोस अवस्था कहा जाता है। तो द्रव्य की वह अवस्था जिसमें उसका निश्चित आकार होता है, स्पष्ट सीमाएं होती हैं, राइट, स्थिर आयतन होता है, साथ ही साथ नगण्य संपीड़नता होती है, उसे ही क्या कहा जाता है, ठोस अवस्था कहा जाता है। ठोस अवस्था में जो पदार्थ के कण हैं वो बहुत ही नज़दीक होते हैं या पास पास होते हैं, इस वजह से उनके बीच में जो अंतर आणविक बल होता है वो अधिक होता है, और पास पास होने के कारण और अंतर आणविक बल अधिक होने के कारण ही ये इनका जो आकार है ये निश्चित होता है, साथ ही साथ इनका आयतन भी निश्चित होता है और ये दृढ़ अवस्था में होते हैं, अर्थात इनको आसानी से दबाया नहीं जा सकता है, अर्थात इनकी नगण्य क्या होती है, संपीड़नता होती है, राइट। उदाहरण हो जाएगा पत्थर हो जाएगा, लोहा हो जाएगा, तांबा और क्या हो जाएगा, लकड़ी इत्यादि, ये सभी पदार्थ की ठोस अवस्था के उदाहरण हैं। साथ ही साथ हम यहाँ पर यह भी देखेंगे कि ठोसों के सामान्य गुण क्या होते हैं।
राइट। तो हम ठोसों के यहाँ पर सामान्य गुण देखते हैं। पहली चीज तो यही है कि ठोस के, राइट, पदार्थ में, राइट, पदार्थ के कणों के बीच में, ठोस अवस्था में जो पदार्थ के कणों के बीच में रिक्त स्थान होता है वो क्या होता है? न्यूनतम होता है। और कणों के बीच में रिक्त स्थान न्यूनतम होने के कारण ही अंतर आणविक बल क्या होता है? अधिक होता है। उसी की वजह से ही जो ठोस अवस्था है उसमें पदार्थ का आकार भी स्थिर होता है और साथ ही साथ आयतन भी क्या होता है? स्थिर होता है। चूंकि रिक्त स्थान कम होता है तो वो स्थिर अवस्था में भी होते हैं, इस वजह से जो ठोस अवस्था है उसमें पदार्थों के कणों की गति एवं गतिज ऊर्जा कैसी होती है? न्यूनतम होती है। और वहीं गैस के जो कण हैं, राइट, गैसीय अवस्था में पदार्थ के कणों की गतिज ऊर्जा अधिक होती है, परंतु ठोस अवस्था में गति एवं गतिज ऊर्जा क्या होती है? न्यूनतम होती है। साथ ही साथ ठोस अवस्था में पदार्थ के कणों के बीच में जो आकर्षण बल होता है, राइट, वो अधिकतम होता है, क्योंकि कणों के बीच में रिक्त स्थान क्या होता है? न्यूनतम होता है, और उसी की वजह से आयतन भी स्थिर होता है, आकार भी स्थिर होता है। साथ ही साथ ठोसों की नगण्य संपीड़नता होती है, अर्थात अगर आप ठोसों को दबाएंगे तो आप उनको जो है संपीड़ित नहीं कर पाएंगे, अर्थात इनकी दृढ़ता क्या होती है? सर्वाधिक होती है। साथ ही इनमें तरलता का गुण जो है वो नगण्य होता है, इनमें बहाव होता ही नहीं है और इनकी जो दृढ़ता है वो सर्वाधिक होती है। तो ये हो जाएंगे ठोसों के सामान्य गुण। अब दूसरी अवस्था हो जाएगी जो कि कौन सी अवस्था है? द्रव अवस्था है, राइट। तो द्रव अवस्था या लिक्विड स्टेट, तो पदार्थ या द्रव की वह अवस्था जिसमें पदार्थ का आयतन तो स्थिर होता है परंतु आकार निश्चित नहीं होता है, उस अवस्था को ही क्या कहा जाता है? द्रव अवस्था कहा जाता है। दरअसल द्रव को हम जिस भी बर्तन में डालते हैं द्रव उसी बर्तन का रूप ले लेता है। साथ ही जो द्रव अवस्था है इसमें पदार्थ के कणों के बीच में जो रिक्त स्थान होता है वो ठोस से अधिक होता है। यही कारण है कि इनका द्रव्यमान तो निश्चित होता है परंतु इनका आकार निश्चित नहीं होता है। और साथ ही हम जिस भी बर्तन में इनको डालेंगे जो द्रव है वो उसी बर्तन का रूप लो लेते हैं, राइट। यही कारण है कि इनमें बहाव का गुण होता है, अर्थात जो द्रव है वो क्या होते हैं? तरल होते हैं, और तरल है तो इनमें दृढ़ता नहीं होती है। साथ ही साथ जो द्रव अवस्था है इसमें पदार्थ के जो कण हैं वो गति भी करते हैं और गति के कारण उनमें गतिज ऊर्जा भी होती है, राइट। तो ये जो है द्रव अवस्था में कण हैं इनमें ये गति कर सकते हैं और इनकी जो गतिज ऊर्जा है वो ठोस अवस्था में कणों की गतिज ऊर्जा से क्या होती है, अधिक होती है। और ये ठोसों के अपेक्षा इसमें पदार्थ के कण जो हैं वो दूर दूर अवस्थित होते हैं। उदाहरण के तौर पर अगर हम देखें तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, जल हो जाएगा, दूध हो जाएगा और क्या हो जाएगा, तेल हो जाएगा। अगर हम बात करते हैं घनत्व की, तो जो द्रव है उनका घनत्व ठोस से क्या होता है, कम होता है, परंतु इसका भी एक जो है अपवाद है और वो क्या हो जाएगा, बर्फ। अगर हम देखें तो जो बर्फ है वो ठोस है, परंतु बर्फ का घनत्व क्या होता है, जल से कम होता है। अब हम यहाँ पर द्रव अवस्था के सामान्य गुणों के बारे में पढ़ेंगे। तो द्रव अवस्था की पहली जो विशेषता है वो क्या हो जाएगी कि देखिए, चूंकि इनके में द्रव अवस्था में पदार्थों के कणों के बीच में रिक्त स्थान ठोसों की अपेक्षा थोड़ा अधिक होता है, इस वजह से ठोसों का आयतन तो स्थिर होता है परंतु इनका आकार स्थित इस आकार निश्चित नहीं होता है। हम द्रव को जिस भी बर्तन में डालेंगे वह उसी का आकार ले लेता है, राइट। फिर द्रव में बहाव होता है लिक्विड में, अर्थात इनमें तरलता का गुण पाया जाता है। इसके साथ ही ये ठोस द्रव या गैसों में इनका विसरण संभव होता है। विसरण का मतलब ये होता है कि किसी पदार्थ, अगर कोई पदार्थ द्रव अवस्था में है तो उसके जो कण हैं वो ठोसों के साथ में, द्रव के साथ में या किसी दूसरे द्रव के साथ में आसानी से घुल मिल जाते हैं और उस घुल मिलने को ही क्या कहते हैं, विसरण कहते हैं। और तो कुल मिलाकर द्रव के जो कण हैं वो ठोस, द्रव और गैसों का जो है उनमें इनका विसरण हो सकता है। साथ ही साथ ये ठोसों की अधिक, ठोसों की अपेक्षा क्या होते हैं, संपीड़ित होते हैं। अर्थात अगर आप द्रव पर जो है प्रेशर डालेंगे तो उसके आकार में क्या हो जाएगा, परिवर्तन हो जाएगा। और द्रव में चूंकि जो कण है वो गति करते हैं तो कणों में गति भी होती है और साथ ही गतिज ऊर्जा भी होती है, और जो गतिज ऊर्जा है वो ठोसों की अपेक्षा अधिक होती है और इनकी जो दृढ़ता है वो ठोसों से क्या होती है, कम होती है। अब तीसरी अवस्था हो जाएगी गैसीय अवस्था हो जाएगी। तो पदार्थ की वह अवस्था, राइट, तो पदार्थ या द्रव्य की वह अवस्था जिसमें पदार्थ का ना तो आकार निश्चित हो और ना ही आयतन निश्चित हो, उस अवस्था को क्या कहा जाता है, गैस अवस्था कहा जाता है, राइट। यहां पर गैस को हम जिस भी बर्तन में डालते हैं, गैस उस पूरे के पूरे बर्तन में क्या होती है, भर जाती है या उसी के पूरे के पूरे बर्तन में भर जाती है। यहाँ पर एक छोटा सा अंतर समझना, कहने का मतलब क्या है कि जैसे मैंने कहा कि ये क्या हो जाएगा, कोई गिलास है, राइट। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो लिक्विड में और गैस में अंतर ये रहता है कि जब भी अगर मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला और वो पानी अगर इतना मात्रा में है तो हमेशा जो लिक्विड है वो गिलास का आकार ले लेगा, लेकिन उसकी क्वांटिटी कितनी रहेगी, इतनी ही रहेगी। लेकिन जिस अगर हमने इतनी ही मात्रा में किसी गैस को भी एक बीकर में डाल दिया तो आप ये मत समझिए कि बीकर में इतने मात्रा में गैस रहेगी और ये खाली रहेगा ना, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। जो गैस है वो पूरे के पूरे गैस के जो कण हैं अगर आप खोल देंगे तो गैस जो है बाहर भी आ जाएगी, राइट। और अगर आपने बंद कर दिया तो इस पूरे कंटेनर में वही गैस क्या होगी, फैल जाएगी। क्लियर? तो ये इन दोनों में अंतर होता है। तो द्रव को हम जिस बर्तन में भरते हैं द्रव उसी बर्तन का आकार ले लेता है। साथ ही हम गैस को भी जिस बर्तन में भरते हैं तो गैस भी उसी बर्तन का आकार ले लेती है। साथ ही उस पूरे स्थान को या पूरे के पूरे बर्तन को क्या कर देती है, भर देती है। जो गैस के कण हैं वो ठोस या द्रव की अपेक्षा अधिक दूर दूर होते हैं। यही कारण है कि इनमें अंतर आणविक जो बल है, अंतर आणविक बल बहुत ही कम होता है। इसी वजह से द्रव के जो कण हैं वो आसानी से गति कर लेते हैं और गति करने के कारण इनकी ये गति भी करते हैं और इनकी गतिज ऊर्जा भी होती है। अर्थात इनमें बहाव होता है और जो तरल है वो तरलता का गुण भी प्रदर्शित करते हैं। तो द्रव और गैस क्या होते हैं, तरल होते हैं। साथ ही साथ इनमें कणों की जो गति है ये अनियमित होती है और साथ ही द्रव की तुलना में क्या होती है, गैसों की कणों की जो गति है वो तीव्र भी होती है। उदाहरण के तौर पर गैसें carbon dioxide, oxygen, hydrogen, right, इत्यादि। अब हम गैसों के सामान्य लक्षणों के बारे में पढ़ेंगे। तो गैसों के सामान्य लक्षणों को हम एक एक करके समझते हैं। सबसे पहला, गैसीय अवस्था में पदार्थ के कणों के बीच में रिक्त स्थान अधिक होता है। इसी वजह से जो गैसीय अवस्था में पदार्थ के कण हैं उन वो गति करने के लिए स्वतंत्र होते हैं और इसके साथ ही उनकी गतिज ऊर्जा भी क्या होती है, सर्वाधिक होती है। तो ठोस द्रव ठोस द्रव की तुलना में गैसों में कणों की गतिज ऊर्जा सर्वाधिक होती है और गैसों में जो कण है वो आसानी से गति भी कर लेते हैं। यही कारण है कि ठोस और द्रव में, ठोस तो तरल होते ही नहीं है, लेकिन द्रव की अपेक्षा गैसें क्या होती हैं, अत्यधिक तरल होती हैं। तो गैसों के कणों की गतिज ऊर्जा भी अत्यधिक होती है, ये अत्यधिक क्या होती है, तरल होती हैं। और साथ ही साथ गैसों में अत्यधिक संपीड़नता का गुण भी पाया जाता है। अर्थात गैसों में आप आसानी से कोई भी गतिविधि कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पर इस कमरे में वायु है, आप खेल सकते हैं, कूद सकते हैं, राइट, जो भी करना आप कर सकते हैं। लेकिन क्या आप नदी में बहुत तेज दौड़ सकते हैं? नहीं दौड़ सकते हैं। क्यों? क्योंकि नदी में जो तरल है उसकी संपीड़नता तो होती है, परंतु गैसों से क्या होती है? अधिक होती है, राइट। तो इसीलिए अगर मैंने कहा कि अगर इस कमरे में वायु है तो वायु भरे होने के बावजूद भी आप सारी की सारी गतिविधियों को बहुत अच्छे से कर पाएंगे। लेकिन अगर इसी कमरे में अगर मैं स्विमिंग पूल बना दूं और उसमें आपसे ना डांस करने के लिए या फिर घूमने फिरने के लिए कहूं तो आप नहीं कर पाएंगे। अर्थात इनमें संपीड़नता भी अत्यधिक होती है और साथ ही साथ इनमें विसरण का गुण भी अधिक पाया जाता है, राइट। इनकी दृढ़ता नगण्य होती है। दृढ़ता सबसे अधिक ठोसों की होती है, फिर द्रव की होती है और सबसे कम किसकी होती है? गैसों की होती है। घनत्व भी सबसे अधिक ठोसों का होता है, ठोसों से कम किसका होता है? द्रव का होता है, उससे कम किसका होता है? यहाँ पर गैसों का होता है। तो ये हो जाएंगे गैसों के सामान्य लक्षण, राइट। तो पारंपरिक रूप से, पारंपरिक रूप से सामान्य परिस्थितियों में अर्थात सामान्य दाब पर और सामान्य ताप पर पदार्थ की तीन अवस्थाएं स्वीकार की गई थीं, जो थी ठोस, द्रव और गैस। परंतु वर्तमान परिप्रेक्ष्य में नए आविष्कारों ने दो नए इसका नए आविष्कारों की वजह से, साथ ही साथ अध्ययन की वजह से, अनुसंधान की वजह से पदार्थ की दो अवस्थाएं और स्वीकार की गई हैं। लेकिन आप एक चीज ध्यान रखें, पदार्थ की ये जो दो अवस्थाएं हैं ये सामान्य ताप पर एवं सामान्य दाब पर नहीं है, राइट। कहने का मतलब ये है कि ये जो दोनों अवस्थाएं हैं ये सामान्य ताप एवं सामान्य दाब पर नहीं होती है। अर्थात सामान्य ताप एवं सामान्य दाब पर कोई भी पदार्थ ना तो प्लाज्मा रूप में पाया जाता है और ना ही बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट अवस्था में पाया जाता है। हाँ, यदि तापमान बहुत कम हो या दाब बहुत ज़्यादा हो, उस स्थिति में पदार्थ जो है वो प्लाज्मा एवं बोस आइंस्टीन कंडेंसेट अवस्था में पाया जा सकता है। तो इनके बारे में भी हम पढ़ेंगे। तो चौथी अवस्था हो जाएगी प्लाज्मा अवस्था हो जाएगी। देखिए, प्लाज्मा अवस्था द्रव्य पदार्थ की वह अवस्था है जिसमें पदार्थ के कण अत्यधिक ऊर्जा वाले होते हैं, साथ ही साथ क्या होते हैं, उत्तेजित होते हैं, राइट। अगर प्लाज्मा के बारे में आपसे तीन नंबर की पूछी जाए तो ये दोनों चीज़ों को आपको बहुत ही आ, मतलब स्पष्ट रूप से मेंशन करना चाहिए। तो प्लाज्मा अवस्था द्रव्य की वह अवस्था है जिसमें पदार्थ के कण अत्यधिक ऊर्जा वाले साथ ही साथ क्या होते हैं, उत्तेजित होते हैं।
और अगर हम बात करें तो प्लाज्मा अवस्था में जो पदार्थ के कण हैं वो गैसीय रूप में होते हैं, लेकिन सामान्य रूप से गैसीय नहीं बल्कि आयनीकृत गैस के रूप में होते हैं। तो प्लाज्मा अवस्था में जो है पदार्थ के कण अत्यधिक ऊर्जा वाले होते हैं, अत्यधिक उत्तेजित होते हैं, साथ ही साथ आयनीकृत गैस के रूप में भी होते हैं, राइट। ऐसा माना जाता है कि पृथ्वी पर सामान्य ताप पर और दाब पर कोई भी जो पदार्थ है वो प्लाज्मा अवस्था के रूप में अवस्थित नहीं है, परंतु हमारे ब्रह्मांड में पदार्थ की या हमारे ब्रह्मांड में जो भी पदार्थ है वो सबसे अधिक प्लाज्मा अवस्था में ही है। उसका कारण क्या है कि हमारे ब्रह्मांड में जो जितने भी तारे हैं, सूर्य हैं या सूर्य हो जाएगा या तारे हो जाएंगे, तो हमारे ब्रह्मांड में तारे जितने भी तारे हैं उनमें जो चमक है उसका कारण ही क्या है, प्लाज्मा अवस्था है। तो अगर हम देखें तो हमारे ब्रह्मांड में तारे अनगिनत हैं और उन तारों में पदार्थ की कौन सी अवस्था है, प्लाज्मा अवस्था है। यही कारण है कि ऐसा माना जाता है कि ब्रह्मांड में जो पदार्थ है वो सबसे अधिक प्लाज्मा अवस्था में है, परंतु हमारे पृथ्वी पर प्लाज्मा अवस्था ना के बराबर है, राइट। और पृथ्वी पर यह द्रव की सामान्य अवस्था नहीं है, परंतु ब्रह्मांड में क्या है, सबसे अधिक जो पदार्थ है वो प्लाज्मा अवस्था में ही है। अगर हम बात करते हैं तो हमारे पृथ्वी पर भी विशेष स्थितियों में, विशेष स्थिति कैसे, अगर हम नियॉन बल्ब की बात करते हैं या फ्लोरोसेंट ट्यूब की बात करते हैं या जो हमारी ट्यूब लाइट है, राइट, तो फ्लोरोसेंट ट्यूब या नियॉन गैस में जो चमक, जो श्वेत प्रकाश या जो चमक का कारण होता है वह प्लाज्मा अवस्था ही होती है, परंतु ये विशेष स्थिति में होता है। कैसी विशेष स्थिति में होता है, देखिए ट्यूबलाइट में या नियॉन में, नियॉन बल्ब में नियॉन गैस भर दी जाती है और साथ ही साथ जो फ्लोरोसेंट ट्यूब है या ये जो ट्यूबलाइट है इसमें भी हीलियम या पारे का बाष्प क्या होता है, भरा हुआ होता है। और जैसे ही नियॉन बल्ब में या फिर फ्लोरोसेंट ट्यूब में विद्युत प्रवाहित की जाती है तो इसकी वजह से जो नियॉन बल्ब में नियॉन गैस के कण और फ्लोरोसेंट ट्यूब में हीलियम या पारे का जो बाष्प है वो कैसा होता है, आवेशित हो जाता है। और आवेशित होने से ही नियॉन बल्ब के अंदर और इस फ्लोरोसेंट ट्यूब के अंदर जो पदार्थ की अवस्था निर्मित होती है वो कौन सी अवस्था होती है, प्लाज्मा अवस्था ही होती है, राइट। अब हम यहाँ पर समझते हैं अगली पांचवी अवस्था जो कि कौन सी हो जाएगी, बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट अवस्था हो जाएगी।
सबसे पहले हम समझते हैं कि बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट अवस्था क्या होती है। तो देखिए, सामान्य वायु के घनत्व के एक लाखवें भाग, राइट, ध्यान से समझिए, सामान्य वायु के घनत्व के एक लाखवें भाग जितने कम घनत्व वाली गैस को बहुत ही कम तापमान पर यदि ठंडा करें तो उससे क्या होगी, बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट अवस्था प्राप्त होगी। अर्थात यहाँ पर अगर हम देखें तो घनत्व भी बहुत क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए, और तापमान भी क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। तो जो हमारी सामान्य वायु है, राइट, और अगर हम देखें तो पृथ्वी पर सबसे अधिक घनत्व होता है ठोसों का, फिर किसका होता है, द्रव का, और फिर उस किसका होता है, गैस का। गैस का घनत्व बहुत ही कम होता है। और यहाँ पर क्या कहा गया है कि सामान्य वायु के घनत्व के एक लाखवें भाग इतना कम घनत्व होना चाहिए, तब जो है बहुत ही कम तापमान पर बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट अवस्था प्राप्त होगी। तो हम सीधा सीधा जो है इसका उत्तर लिखेंगे कि वह अवस्था जब सामान्य वायु के घनत्व के एक लाखवें भाग जितने कम घनत्व वाले पदार्थ को बहुत ही कम तापमान पर ठंडा किया जाता है, तब वह पदार्थ जो है बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट अवस्था में होता है, या हमें बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट अवस्था प्राप्त होती है। और दरअसल इसका नाम दो वैज्ञानिकों के ऊपर आधारित है, एक क्या हो जाएगा बोस और दूसरा क्या हो जाएगा अल्बर्ट आइंस्टाइन, राइट। तो बोस अगर हम देखें तो 1920 में भारतीय वैज्ञानिक सत्येंद्र नाथ बोस ने ही पदार्थ की पांचवी अवस्था के लिए कुछ गणनाएं की थी, राइट। और उनके पश्चात अल्बर्ट आइंस्टाइन ने और अधिक अध्ययन किया और अल्बर्ट आइंस्टाइन ने ही पदार्थ की नई अवस्था की भविष्यवाणी की थी कि पदार्थ में या ब्रह्मांड में जो पदार्थ है वह बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट अवस्था में भी हो सकता है। इसीलिए इन दोनों वैज्ञानिकों ने दरअसल इस पर अध्ययन किया है, अनुसंधान किया है, इसलिए इसको बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट अवस्था कहा जाता है। साथ ही साथ वर्तमान समय में इस अवस्था पर अनुसंधान कार्य जारी है। 2001 में अमेरिका के Eric A Kernel, right, Wolfgang Ketterle और कार्ल ई विमेन, राइट, को बोस आइंस्टाइन जो कंडेंसेट अवस्था है प्राप्त करने के लिए भौतिकी का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। अब हम पदार्थ का रासायनिक वर्गीकरण पढ़ेंगे। तो दरअसल पदार्थ के कणों की रासायनिक प्रकृति के कारण जो वर्गीकरण है उसे रासायनिक वर्गीकरण कहा जाता है। और रासायनिक आधार पर पदार्थ का अगर हम वर्गीकरण देखें तो द्रव्य या पदार्थ को हम मुख्य रूप से दो भागों में वर्गीकृत कर सकते हैं। एक हो जाएगा यहाँ पर शुद्ध पदार्थ और दूसरा क्या हो जाएगा, मिश्रण। तो रासायनिक प्रकृति के आधार पर पदार्थ को हम दो भागों में बांट सकते हैं, एक हो जाएगा मिश्रण और दूसरा हो जाएगा शुद्ध पदार्थ, राइट। यदि पदार्थ एक समान प्रकृति के, राइट, एक समान रासायनिक प्रकृति के कणों से मिलकर बना है तो वह शुद्ध पदार्थ होगा। और यदि पदार्थ में एक समान रासायनिक प्रवृत्ति के कण नहीं है या कई असमान या अलग-अलग रासायनिक प्रकृति के कणों से मिलकर बना होता है तो उसे क्या कहते हैं? मिश्रण कहते हैं। फिर जो शुद्ध पदार्थ है वह फिर हम उसको दो भागों में क्या कर सकते हैं? बांट सकते हैं। तो शुद्ध पदार्थ का, राइट, शुद्ध पदार्थ में क्या होता है? तत्व होता है। तो शुद्ध पदार्थ का वह मूल रूप जिसको और अधिक भागों में हम जो है नहीं बांट सकते वो तत्व कहलाता है। और यौगिक दो तत्वों के निश्चित संयोजन में मिलने से ही क्या होता है? यौगिक बनता है। तो शुद्ध पदार्थ में मूल रूप होता है तत्व, और यदि दो तत्व आपस में नियत अनुपात में मिले हुए हों तो उसे ही क्या कहा जाता है? यौगिक कहा जाता है। फिर यौगिक दो प्रकार का होता है, कार्बनिक यौगिक और अकार्बनिक यौगिक होता है। साथ ही साथ जो तत्व है, तत्व भी तीन प्रकार का होता है, धातु, अधातु और क्या हो जाएगा? उपधातु हो जाएगा। क्लियर? तो हम इस लेक्चर में यहाँ पर जो है इतना पूरा का पूरा जो है पढ़ने को इतना पूरा पढ़ेंगे। बचा मिश्रण, तो मिश्रण को जो है वो हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे, क्योंकि अगर हम देखें तो मिश्रण भी फिर एक होता है समांगी, राइट। ऐसा पदार्थ जो कई प्रकार के रासायनिक कणों या अलग-अलग रासायनिक प्रकृति के कणों से मिलकर बना होता है वो मिश्रण होता है। अब मिश्रण के यदि कण क्या है, समान है, पूरा मिश्रण हमको एक जैसा दिख रहा है, तो वो क्या हुआ? समांगी मिश्रण। और इसको ही क्या कहा जाता है? विलयन कहा जाता है, राइट। तो जो मिश्रण है उसमें हम समांगी मिश्रण क्या होता है, विषमांगी मिश्रण क्या होता है, साथ ही साथ समांगी मिश्रण में विलयन के बारे में पढ़ेंगे। और विषमांगी मिश्रण, ऐसा मिश्रण जो देखने पर जिसमें अलग-अलग कण अलग-अलग दिखें, वो कैसा हो जाएगा? विषमांगी मिश्रण हो जाएगा। तो जो विषमांगी मिश्रण है फिर वो किसमें, एक तो हो जाएगा कौन सा, निलंबन, और दूसरा क्या हो जाएगा, कोलाइड, इसमें टूट जाता है। तो इन सब के बारे में जो है हम अगले लेक्चर में बहुत ही डिटेल में पढ़ेंगे। अभी फिलहाल में हम यहाँ पर शुद्ध पदार्थ के बारे में पढ़ते हैं। तो शुद्ध पदार्थ क्या होता है? देखिए, जब किसी पदार्थ में या जब किसी द्रव्य में मौजूद सभी कण एक ही रासायनिक प्रकृति के हों या रासायनिक प्रवृत्ति के हों तो उस द्रव्य को ही क्या कहा जाता है? शुद्ध पदार्थ कहते हैं। और ये तीन नंबर में यहाँ से अगर आप देखें तो ये सारे के सारे जो जितने भी यहाँ पर बॉक्सेस बने हुए हैं, यहाँ से तीन नंबर के और पाँच नंबर प्रश्न पूछे जाने की संभावना। अगर पूछे कि शुद्ध पदार्थ क्या होता है, उदाहरण सहित समझाइए, राइट। तो शुद्ध पदार्थ पर टिप्पणी तीन नंबर में आ सकती है और पूछा जा सकता है कि शुद्ध पदार्थ क्या होता है, उदाहरण सहित समझाइए, या तत्व क्या होता है उदाहरण सहित समझाइए, या यौगिक क्या होता है उदाहरण सहित समझाइए, राइट। यहां से ग्यारह नंबर का प्रश्न बन सकता है कि यौगिक किसे कहते हैं, कार्बनिक यौगिक एवं जो अकार्बनिक यौगिक है उनमें अंतर को समझाइए। तो इस तरीके से यहाँ से अलग-अलग प्रकार के जो प्रश्न हैं वो पूछे सकते हैं। या तत्व क्या है, तत्व के कितने प्रकार होते हैं, सभी को उदाहरण सहित समझाइए। यहाँ से ग्यारह नंबर का प्रश्न पूछा जा सकता है। क्लियर। तो तीन नंबर में परिभाषा क्या होगी, देखिए किसी पदार्थ, देखिए जब किसी पदार्थ या द्रव्य में मौजूद सभी कण एक समान रासायनिक प्रवृत्ति के हों तो उस पदार्थ को ही या उस द्रव्य को ही शुद्ध पदार्थ कहा जाता है, राइट। और शुद्ध पदार्थ के जो कण हैं वो एक ही प्रकार के होते हैं, अर्थात शुद्ध पदार्थ एक ही प्रकार के कणों से मिलकर बना हुआ होता है। साथ ही साथ अगर अगर हम यहाँ पर कणों की जो संगठन है, रासायनिक संगठन है, तो उसके आधार पर यह दो भागों में बांट देते हैं, राइट। तो शुद्ध पदार्थ वह होता है जो एक ही प्रकार के कणों से मिलकर बना हुआ होता है, या ऐसा पदार्थ जिसमें, या ऐसा पदार्थ जो समान रासायनिक प्रवृत्ति के कणों से मिलकर बना हुआ हो, शुद्ध पदार्थ कहलाता है। और शुद्ध पदार्थ का जो रासायनिक संगठन है उसके आधार पर यह दो भागों में बांट सकते हैं, एक क्या हो जाएगा तत्व और दूसरा क्या हो जाएगा यौगिक। तो सबसे पहले हम समझते हैं यहाँ पर तत्व के बारे में। तो तीन नंबर में ये परिभाषा आप याद रखेंगे कि देखिए तत्व वह शुद्ध पदार्थ का वह मूल रूप है। तो तत्व शुद्ध पदार्थ का वह मूल रूप है जिसे रासायनिक अभिक्रिया द्वारा और अधिक छोटे रूप में नहीं तोड़ा जा सकता है। तो तत्व पदार्थ का या तत्व शुद्ध पदार्थ का वह मूल रूप है जिसे और रासायनिक अभिक्रिया द्वारा और अधिक सरल कणों में विभाजित नहीं किया जा सकता है, उसे ही क्या कहा जाता है, तत्व कहा जाता है। उदाहरण के लिए क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन। अब मैंने बताया है कि तत्व फिर तीन प्रकार का होता है, धातु, अधातु और उपधातु। अर्थात तत्व के उदाहरण देखें अगर हम तो क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन, राइट, O2 हो जाएगा, राइट, नाइट्रोजन हो जाएगा, चांदी हो जाएगा, कॉपर हो जाएगा, सोना हो जाएगा, राइट। जितनी भी धातु अधातु हैं या उपधातु हैं वो सभी किसके उदाहरण हैं, तत्व के ही उदाहरण है। तो तत्व को भी धातु, अधातु एवं उपधातु में बांटा गया है, जिनके बारे में हम यहाँ पर पढ़ते हैं। अब देखिए हमारे सिलेबस में धातु एवं अधातु, धातु एवं अधातु भी मेंशन है जो कि पॉइंट नंबर सेकंड में है। तो हमके, हमें धातु और अधातुओं को बहुत ही अधिक डेप्थ में जाके पढ़ना है। लेकिन अगर कभी प्रश्न पूछ लिया जाए कि तत्व क्या है, राइट, तत्व क्या है या तत्व को परिभाषित करते हुए इसके विभिन्न प्रकारों को लिखिए या विभिन्न प्रकारों को समझाइए, राइट। या फिर पूछ सकते हैं कि तत्व क्या है, इसके प्रकारों पर प्रकाश डालिए। तो अगर इस तरीके का प्रश्न आता है तो उसके लिए हम यहाँ पर धातु, अधातु और उपधातु को यहाँ पर संक्षेप में समझेंगे, राइट। तो हम यहाँ पर पढ़ते हैं धातुओं के बारे में। तो देखिए, धातुएं वे तत्व होती हैं जो भौतिक आधार पर निम्न में से कुछ या सभी गुणों को क्या करती हैं, प्रदर्शित करती हैं। तो धातुएं वे तत्व होती हैं जो निम्न भौतिक गुणों को प्रदर्शित करती हैं। सबसे पहला ऐसा तत्व जिसमें धात्विक चमक होती है, अर्थात सूर्य का प्रकाश पड़ने पर यदि वो चमकता है तो ऐसा तत्व जिसमें चमक हो, राइट, जो ताप एवं विद्युत का क्या हो, सुचालक हो, उसे हम क्या कहेंगे, धातु कहेंगे। तो ये चमकीली होती हैं, ताप एवं विद्युत की सुचालक होती हैं, साथ ही साथ ये तन्य या डक्टाइल होती हैं, अर्थात धातुओं को हम खींचकर पतले तारों में क्या कर सकते हैं, परिवर्तित कर सकते हैं। ये आघातवर्ध होती हैं, अर्थात अगर इन पर चोट की जाए तो ये टुकड़ों में नहीं बंटती हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर पत्थर है, अगर आप पत्थर को हथौड़े से चोट करेंगे तो वो कई टुकड़ों में बिखर जाएगा, कांच पर चोट करेंगे वो कई टुकड़ों में बिखर जाएगा। लेकिन अगर आप किसी धातु पर हथौड़े से चोट करेंगे तो वो बिखरेगा नहीं, बल्कि वो पतली चादर के रूप में या पतली पन्नी के रूप में क्या हो जाएगा, परिवर्तित हो जाएगा। तो खींचने पर ये टूटती नहीं है। जैसे आप लकड़ी को अगर बहुत ज़्यादा खींचेंगे तो लकड़ी क्या हो जाएगी, बीच में से टूट जाएगी, राइट। परंतु अगर आप धातुओं को खींचेंगे तो धातुएं भी टूट जाएंगी, लेकिन वो बहुत ही पतले तारों में परिवर्तित हो जाती हैं। तो धातुएं तन्य होती हैं, पतले तारों में उनको खींच सकते हैं। धातुएं आघातवर्ध होती हैं, अर्थात हथौड़े से चोट करें तो वो पतली तारों में, पतली चादरों में परिवर्तित हो जाती हैं। साथ ही धातुएं प्रतिध्वनिपूर्ण होती हैं, अर्थात धातुओं पर अगर हम चोट करें तो टन की जो है वो आवाज आती है। और यदि जिस तत्व में ये सभी गुण होंगे उस तत्व को ही क्या कहा जाता है, धातु कहा जाता है। उदाहरण के तौर पर लोहा, सोना, चांदी, पोटेशियम, पारा इत्यादि। इसमें से भी आप ध्यान रखें कि पारा एक ऐसी धातु है जो धातु होते हुए भी कमरे के ताप पर क्या होती है, द्रव अवस्था में होती है, राइट। साथ ही साथ अगर हम यहाँ पर देखें तो जो धातुएं हैं वो जो धातुएं हैं वो ठोस भी होती हैं, परंतु अगर हम देखें तो पोटेशियम है, राइट, पोटेशियम है, लिथियम है, ये धातुओं को हम चाकू से भी काटते हैं। अर्थात यहाँ पर पारा द्रव अवस्था में होती है, पोटेशियम, मैग्नीशियम या लिथियम है, उनको हम चाकू से भी काट सकते हैं। तो अगर किसी तत्व में इतने गुण हैं तो उसे ही धातु कहा जाता है। फिर हो जाएंगी अधातुएं, राइट। अधातुएं वे तत्व होती हैं जो निम्नलिखित जो निम्नलिखित भौतिक गुणों में से किसी एक को या सबको क्या करती हैं, प्रदर्शित करती हैं। और अगर आपको अधातुओं के बारे में विशेषताएं बताना हो या कभी लिखना हो तो जस्ट इसका क्या हो जाएगा, विपरीत भी हो जाएगा कि ऐसे तत्व जो चमकीले नहीं होते हैं, जो विद्युत और ऊष्मा के कुचालक होते हैं, साथ ही साथ जो आघातवर्ध नहीं होते हैं, प्रतिध्वनिपूर्ण नहीं होते हैं, तन्य नहीं होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, अधातुएं कहते हैं। तो जहां पर धातुएं चमकीली होती हैं वहीं अधातुएं विभिन्न रंगों की होती हैं, अलग अलग रंग की क्या होती हैं, अधातुएं होती हैं। अधातुएं ताप और विद्युत की क्या होती हैं, कुचालक होती हैं, राइट। ये चमकीली नहीं होती हैं, तन्य नहीं होती हैं, अर्थात इनको तारों में खींचा नहीं जा सकता, आघातवर्ध नहीं होती हैं, अर्थात अधातुओं पर चोट करें तो वो क्रिस्टल में टूट जाएंगी, राइट। साथ ही ये क्या है, प्रतिध्वनिक पूर्ण भी नहीं होती हैं, अर्थात उन पर चोट की जाए तो वो ध्वनि भी उत्पन्न नहीं करती हैं, जैसे hydrogen, oxygen, bromine, right, carbon dioxide, chlorine इत्यादि, ये सभी क्या है, अधातुएं हैं। अब हो जाएंगी यहाँ पर उपधातु। तो देखिए उपधातुएं वे तत्व होती हैं जिनमें ना तो धातुओं के गुण होते हैं और ना ही अधातुओं के गुण होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, उपधातु कहते हैं। अर्थात ऐसे तत्व जो सामान्य अवस्था में अधातु के गुणों को प्रदर्शित करते हैं, अर्थात ये विद्युत ताप के कुचालक होंगे, राइट। परंतु जैसे अगर हम इनमें अशुद्धि मिला दें या फिर टेम्परेचर को बढ़ा दें तो ये किसकी तरह, सुचालक की तरह, ये धातु की तरह व्यवहार करते हैं, इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, उपधातु कहा जाता है। उदाहरण के तौर पर बोरान, सिलिकॉन, जर्मेनियम इत्यादि। तो हमने यहाँ पर देखा कि वह सब कुछ जिसका द्रव्यमान होता है, जिसका आयतन होता है, जो स्थान घेरता है, जो दबाव डालता है, राइट, जिसको हम ऊर्जा के द्वारा दूसरे रूप में बदल सकते हैं और जिसका अनुभव ज्ञानेंद्रियों से होता है, वही द्रव्य या पदार्थ कहलाता है। और यदि पदार्थ एक समान कणों से मिलकर बना होता है तो उसे ही शुद्ध पदार्थ कहते हैं। शुद्ध पदार्थ का जो मूल रूप है वही क्या कहलाता है, तत्व कहलाता है, राइट। तो हम यहाँ पर तत्व के बारे में पढ़ चुके हैं, अब हम समझते हैं यहाँ पर यौगिक के बारे में।
देखिए, वह पदार्थ जो दो या दो से अधिक तत्वों के किसी निश्चित अनुपात में मिलने से या दो या दो से अधिक तत्वों के निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोजन से बनता है या बना होता है, उसे ही क्या कहते हैं? यौगिक कहते हैं। तो तीन नंबर के लिए परिभाषा हुई कि वह पदार्थ जो दो या दो से अधिक तत्वों के निश्चित अनुपात में मिलने से या दो या दो से अधिक तत्वों के निश्चित रासायनिक संयोजन से बना होता है, उस पदार्थ को ही क्या कहते हैं? यौगिक कहते हैं। उदाहरण के तौर पर यहाँ पर ये हो जाएगा क्या? हाइड्रोजन तत्व, और ये हो जाएगा ऑक्सीजन तत्व। तो जब हाइड्रोजन तत्व और ऑक्सीजन तत्व एक नियत अनुपात अर्थात दो अनुपात एक में मिलते हैं तो उसी से क्या बनता है? जल बनता है। और यहाँ पर जो H2O है ये क्या है? यहाँ पर एक यौगिक है, एक कंपाउंड है। और ध्यान रखें कि हर एक कंपाउंड में दो तत्वों का जो अनुपात होता है वो हमेशा निश्चित होता है। यदि आप H3O कर दें तो क्या ये जल कहलाएगा? बिल्कुल नहीं कहलाएगा, राइट। तो अगर H2O है, वैसे अगर हम अन्य उदाहरण की बात करें तो क्या हो जाएगा? CO2 हो जाएगा, राइट। अन्य उदाहरणों में क्या हो जाएगा? CO2 हो जाएगा। भाई कार्बन का एक और ऑक्सीजन के कितने हो जाएंगे? दो हो जाएंगे। तो H2O हो जाएगा, CO2 हो जाएगा, NH4 या जिसको क्या कहा जाता है? अमोनिया कहा जाता है। कार्बन का एक, ऑक्सीजन के दो परमाणु हो जाएंगे। नाइट्रोजन एक, हाइड्रोजन के कितने हो जाएंगे? चार हो जाएंगे, राइट। NaCl हो जाएगा, सोडियम और क्लोरीन। तो कुल मिलाकर वह पदार्थ जो दो या दो से अधिक तत्वों के निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोजन से बनता है उसे ही यौगिक कहते हैं। और इसमें जो तत्व हैं वो क्रिया करके नए पदार्थ का या नए यौगिक का क्या करते हैं? निर्माण करते हैं। और इसकी महत्वपूर्ण विशेषता ये है कि जब दो तत्व आपस में किसी निश्चित निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोजन करते हैं तो उससे जो नया पदार्थ बनता है, राइट, नया पदार्थ बनता है, उसके गुणधर्म क्या होते हैं? अलग-अलग होते हैं। कहने का मतलब ये है कि जैसे हमने कहा कि जो जल है, जल हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बना है, तो इसके जो गुणधर्म है वो हाइड्रोजन से और ऑक्सीजन से क्या होते हैं? अलग होते हैं। अर्थात यौगिक जिन अवयवों या जिन तत्वों से मिलकर बना हुआ होता है उनके गुणधर्म क्या होते हैं? समाप्त हो जाते हैं। और जो यौगिक है वो पूरी तरीके से नए गुणधर्म वाला क्या होता है? पदार्थ होता है। और यौगिक का जो संगठन है वो हमेशा स्थायी होता है। यदि आप अनुपात में छेड़खानी करेंगे तो वो कंपाउंड कभी भी प्राप्त नहीं होगा। साथ ही यौगिक बनना एक रासायनिक परिवर्तन का क्या है? उदाहरण है।
अर्थात जब दो तत्व आपस में निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोजन करते हैं तो उससे ही क्या होता है, यौगिक प्राप्त होता है। इससे जो आणविक आणविक जो संरचना है वह भी परिवर्तन होता है, जिससे जब दो तत्व आपस में मिलकर कोई नया पदार्थ बनाते हैं तो उसके गुणधर्म पूरे तरीके से नए होते हैं। साथ ही और इसका जो संगठन है वो भी क्या होता है, स्थायी होता है। अब अगर इसको फिर से तोड़कर उन्हीं दो तत्वों में तोड़ना हो तो इसको भौतिक विधि से कभी भी नहीं तोड़ा जा सकता। अर्थात इसको रासायनिक या वैद्युत रासायनिक प्रतिक्रिया द्वारा ही पुनः उन दो तत्वों में क्या किया जा सकता है, तोड़ा जा सकता है। अर्थात हमें पता है कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मिलने से जल बनता है, लेकिन आप भौतिक विधि से जल को हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन में नहीं बदल सकते हैं। या तो आपको रासायनिक या विद्युत रासायनिक अभिक्रिया करनी पड़ेगी, तब जो जल है वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में क्या होगा, परिवर्तित होगा। राइट। उदाहरण मैंने बताई दिए हैं कि क्या हो जाएगा, यहाँ पर जल हो जाएगा, हाइड्रोजन खुद हो जाएगा, ऑक्सीजन, राइट, दो ऑक्सीजन के अणुओं से ऑक्सीजन जो यौगिक है वो बना है। फिर क्या हो जाएगा, एन एच फोर अमोनिया हो जाएगा, सी ओ टू हो जाएगा, राइट, एस ओ टू हो जाएगा। तो ये सभी क्या हैं, कम जो है यौगिक के क्या है, उदाहरण है। अब जो यौगिक है ये भी कई प्रकार का होता है। एक क्या हो जाएगा, कार्बनिक हो जाएगा, और दूसरा क्या हो जाएगा, अकार्बनिक हो जाएगा। दरअसल हमारे पृथ्वी पर, हमारे पृथ्वी पर जो भी जीवित है, राइट, चाहे वो पेड़ पौधे हों, चाहे वो जंतु हो या मनुष्य हो, राइट, उन सब की संरचना में कार्बन का मुख्य क्या होता है, मुख्य कंटेंट होता है। इसीलिए सभी जीवित पदार्थों में, राइट, सभी जीवों में, और हम ये कहें सजीवों में, तो सभी सजीवों में कार्बन तो मुख्य रूप से होता ही है। और प्रारंभ में यही माना जाता था कि सभी सजीवों में कार्बन ही होता है, या जो यौगिक होते हैं, कंपाउंड होता है, वो किसका होता है, कार्बन का ही होता है, अर्थात कार्बनिक कंपाउंड या ऑर्गेनिक कंपाउंड ही पाए जाते हैं। परंतु फिर धीरे धीरे खोजें हुई और आपको पता होगा कि जो यूरिया है वो बनाया गया था। तो बाद में खोजों से पता चला कि जो अकार्बनिक या इनऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं उनको प्रयोगशाला में भी तैयार कर सकते हैं, राइट। तो हम यहाँ पर जो यौगिक या कंपाउंड जिसके दो प्रकार हैं, कार्बनिक और अकार्बनिक, उनके बारे में समझते हैं। सबसे पहला क्या हो जाएगा, कार्बनिक यौगिक। कार्बनिक यौगिक क्या होता है, देखिए, तो कार्बनिक यौगिक का मतलब क्या हुआ, देखिए, वे यौगिक जिनमें कार्बन मुख्य घटक होता है, अर्थात जिनमें कार्बन एवं हाइड्रोजन के बीच में बॉन्ड होता है और साथ ही कार्बन हाइड्रोजन से जुड़ा होता है। तो वे यौगिक जिनमें कार्बन मुख्य घटक होता है, साथ ही साथ कार्बन हाइड्रोजन से जुड़ा होता है, या कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड जो है बंद, कार्बन हाइड्रोजन बंद होता है, उन सभी यौगिकों को क्या कहते हैं? कार्बनिक यौगिक कहते हैं। उदाहरण के तौर पर क्या हो जाएगा? कार्बोहाइड्रेट हो जाएगा, प्रोटीन हो जाएगा, साथ ही क्या हो जाएगा? तेल हो जाएगा या मोम। अब हम बात करते हैं इनऑर्गेनिक कंपाउंड की, राइट। तो वे यौगिक जिनमें कार्बन मुख्य घटक नहीं होता है, राइट, तो वे यौगिक जिनमें कार्बन मुख्य घटक नहीं होता है, साथ ही कार्बन एवं हाइड्रोजन के बीच में बंध भी अनुपस्थित होता है, उनको अकार्बनिक यौगिक कहते हैं, राइट। उदाहरण के लिए जैसे क्या हो जाएंगे? चट्टानें हो जाएंगी या खनिज हो जाएंगे, तो ये क्या हो जाएंगे? प्राकृतिक अकार्बनिक पदार्थ हो जाएंगे, राइट। जैसे क्या हो जाएगा? NaCl, clear, right. तो NaCl हो जाएगा, साथ ही क्या हो जाएगा? धावन सोडा हो जाएगा, और क्या हो जाएगा? नमक हो जाएगा। तो ये सभी क्या हो जाएंगे? अकार्बनिक यौगिकों के उदाहरण हो जाएंगे। तो इस तरीके से हमने जो है तत्व और यौगिक को बहुत अच्छे से समझ लिया है। अब हो सकता है मुख्य परीक्षा में आपसे पूछा जाए कि तत्व और यौगिक में क्या अंतर होता है, लिखिए। तो हम यहाँ पर तत्व एवं यौगिक में जो है अंतर उसको बहुत अच्छे से पढ़ेंगे और ये पाँच नंबर में पूछा जा सकता है। हालांकि हमने जो भी पढ़ा है उसका रिवीजन ही मान के चलिए, क्योंकि सारी चीज़ें हमने समझ ली। तो तत्व और यौगिक में पहला अंतर क्या है? जैसे हमें पता है कि जो तत्व है, तत्व जो है वो शुद्ध पदार्थ का मूल रूप होता है और शुद्ध पदार्थ एक ही प्रकार के अणुओं से मिलकर बना होता है। तो शुद्ध पदार्थ एक ही प्रकार के अणुओं से मिलकर बना होता है और तत्व शुद्ध पदार्थ का ही क्या होता है? मूल रूप होता है, अर्थात तत्व एक प्रकार के परमाणुओं से ही मिलकर बना हुआ होता है। परंतु जो यौगिक है, यौगिक दो या दो से अधिक तत्वों के निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोजन से होता है, राइट। रासायनिक संयोजक से यौगिक का निर्माण होता है। दूसरा क्या है कि जो तत्व के गुणधर्म होते हैं वो तत्व के सूक्ष्मतम कण, जो कि क्या होगा? परमाणु होगा, एटम होगा। तो परमाणु के कारण ही तत्व के गुणधर्म जो है प्रदर्शित हुए हैं। वहीं अगर हम बात करते हैं यौगिक, तो यौगिक के जो गुणधर्म है वो उसके सूक्ष्मतम कण क्या हो जाएगा? अणु हो जाएगा।
जैसे समझिए ये टू एच टू ओ है, तो इसमें अगर मैं यहाँ पर लगा दूं दो, तो इसका मतलब क्या हुआ, हाइड्रोजन के बारह अणु। अब लगा दिए मैंने बारह, तो हाइड्रोजन के बारह अणु, राइट। और यहाँ पर तो कहने का मतलब ये हुआ कि कोई भी तत्व के जो गुणधर्म होते हैं वो परमाणु के द्वारा प्रदर्शित होते हैं, परंतु यहाँ पर यौगिक के जो भौतिक और रासायनिक गुणधर्म हैं, राइट, वो किसके द्वारा प्रदर्शित किए जाते हैं, अणु के कारण होते हैं। साथ ही साथ जो तत्व है उसको भौतिक विधि से या रासायनिक विधि से और छोटे सरल पदार्थों में या सरल कणों में नहीं तोड़ा जा सकता है, लेकिन रासायनिक विधि से, क्योंकि अगर हम देखें यौगिक की, तो यौगिक को भौतिक विधि से उसके तत्वों में विभाजित नहीं किया जा सकता है, परंतु रासायनिक विधि से जो है, रासायनिक विधि से यौगिक को सरल पदार्थों में जो है विघटित किया जा सकता है। अगर हम बात करते हैं तत्वों की, तो तत्वों की संख्या हमारी पृथ्वी पर नियत है। अभी तक जो ज्ञात तत्व हैं उनकी संख्या कितनी है, 118, परंतु यौगिकों की संख्या तो बहुत ही ज़्यादा है। साथ ही साथ अगर उदाहरण देखें तो हाइड्रोजन है या नाइट्रोजन है, हाइड्रोजन ये वाला, राइट, नाइट्रोजन ये हो जाएगा, कार्बन ये हो जाएगा, राइट। तो ये सभी कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, राइट, यहाँ पर हाइड्रोजन का मतलब हाइड्रोजन गैस नहीं हुआ, राइट, एच। तो अगर आप उदाहरण लिख रहे हैं और संकेत लिख रहे हैं तो मुख्य परीक्षा में ध्यान रखें, ये ये मायने रखेगा। अगर आपने गलती से इसको एच टू कर दिया तो ये पूरी तरीके से क्या हो जाएगी, गलती हो जाएगी। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं हाइड्रोजन तत्व की, तो ये हाइड्रोजन हो जाएगा, ये नाइट्रोजन हो जाएगा और ये कार्बन हो जाएगा। ये तत्व के उदाहरण हैं। और यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो हाइड्रोजन गैस, हाइड्रोजन जो गैस है वो यौगिक का उदाहरण है, ऑक्सीजन जो गैस है वो यौगिक का उदाहरण है, राइट, जल एच टू ओ हो जाएगा, राइट, एन ए सी एल हो जाएगा इत्यादि। ये यौगिक के ही क्या हैं, उदाहरण, राइट। तो हमने इस लेक्चर में पदार्थ को साथ ही साथ तत्व एवं यौगिक को बहुत ही अच्छे से पढ़ लिया है। अगले लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।